संकर, शिव के मस्तग पर, पिंडी पर, शिवलिंग पर, धतूरा पहली बार चड़ाया गया वो फुलेरा दूच का दिन था इस लिए शिव महापुरान की कyst妳 किता कती है जिस दिन कोई महरत नहीं हो, कोई काम नहीं हो उसदिन केवल फुलेरा दूच के दिन आप किसी भी दुकान का, वेपार का, वेवसाय का, जन्म का, आदिक का, कोई भी महरत कर लो वो कभी ठप नहीं हो सकता, वो बढ़कर ही चलेगा सारी जिंदगी के कांटे निकल जाते हैं सारी जिंदगी के कांटे समाथ तो हो जाते, फुले रादूच का दान पुन्य सतकर्म भजन कीर्टन नामिस्मर्ण समापत नहीं होता है जब करा जाते हो अचनक गिर जाते हो हापड़ी भराने लगती हो थोड़ा सा चलने पर स्वास फूल जाती हो ज़्यादा चड़ने पर उनके लिए विशेश है कि धतूरे की जड़ को धतूरे का जो कि जड़ महाराज निकाल कर दो कर उसको गिस कर शंकर वगवान पर उसका लेपन कर दीजिए थोड़ी सी जड़ शिवजी पर चड़ा दीजिए फूले रादूच के दिन उस जड़ को पानी चड़ा कर बापिस ले कर जाईए जो मिरगी का मरीज होता है जिसको दमे की शिक सुगंद में सुगा दी जाती है तो मिरगी की बिमारी समाप्त हो जाती है और जिसको दमा स्वास फुलता है उसको भी अराम लग जाता है फूलेरा दूच के दिन उसके लिए नित आनंद का सुख दे जाती है और विद्यान दे जिसको बहुत भारी बिमारी हो डाप्टर क जरुवत है आपरेशन कराना पड़ेगा काट हो गई है यह हो गया है वो हो गया है निवेदन है एक धत्वुर्या फुले रादूच के दिन भगवान शंकर के शिविलिंग पर समर्पित करें और पांच बेलपत्र नंदिश्वर भगवान पर अर्थाथ भगवान नंदी पर चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दीजिए हरन महादेव शरी शिवाई नमस्तू ब्यां